आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स मेरे पास है सैमसंग का गैलेक्सी A14 5G। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर मैं आज आपको बताने वाला हूं इसी फोन के टॉप 10 मोस्ट पॉपुलर फीचरों के बारे में, जिनका यूज करके इस फोन को और भी बेहतर तरीके से आप यूज कर सकते हैं और भी एडवांस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो अगर आपको उन फीचरों के बारे में जानना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। इस फोन में फ्रेंड्स आपको स्प्लिट स्क्रीन का सपोर्ट मिल जाता है, मतलब एक ही स्क्रीन पर आप दो ऐप्स को सेम टाइम में यूज कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना है, पहले किसी भी एक ऐप्स को ओपन कर लीजिए। अब रीसेंट बटन को प्रेस कीजिए, इसके बाद इस आइकन पर क्लिक कीजिए। यहाँ क्लिक करेंगे आपको नजर आएगा यहाँ पे open in split screen view, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ नीचे की ओर आपको किसी भी ऐप्स का अगर स्प्लिट स्क्रीन यूज करना है तो यहाँ दूसरे ऐप्स को आप कुछ इस तरह से ओपन करा सकते हैं। तो दो ऐप्स को आप सेम टाइम में इस तरह से यूज कर सकेंगे, एक एप्लीकेशन को आपको क्लोज करने की जरूरत नहीं रहेगी। इसके अलावा एक ऐप्स को आप ज्यादा एरिया में यूज करना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन है यहाँ, इसके लिए आप इस तरह से क्लिक कीजिए तो एक ऐप्स को आप ज्यादा एरिया में भी यूज कर सकते हैं, ऊपर वाले को नीचे, नीचे वाले को ऊपर भी कर सकते हैं। इसके लिए आप बीच वाले ऑप्शन पर यहाँ क्लिक कीजिए और यहाँ इस आइकन पर क्लिक कर लीजिए। अब आपके ऐप्स कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स इस फोन में आप स्प्लिट स्क्रीन का भी यूज कर सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको लिफ्ट टू बैक का एक फीचर मिल जाता है, जैसे कि आपका फोन टेबल पर कुछ इस तरह से रखा होगा और जैसे आप उसको पिकअप करेंगे स्क्रीन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी। इस फीचर को ऑन करना चाहते हैं तो फोन की setting में जाइए, फोन की setting में जाके स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको नजर आएगा यहाँ पर एडवांस फीचर, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ क्लिक करने के बाद आप मोशन एंड जेस्चर पर क्लिक कीजिए। अब आपको देखने को मिलेगा लिफ्ट टू बैक, इस ऑप्शन को ऑन कीजिए। अब जैसे कि आपका फोन टेबल पर रखा है, टेबल पर रखे हुए फोन को जैसे ही पिकअप करेंगे स्क्रीन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी। इसके अलावा इस फोन को आप डबल टैप करके ऑन कर सकते हैं। तो इस फीचर को ऑन करने के लिए आपको ये फीचर ऑन करना होगा। अब स्क्रीन ऑफ हो गया, आप डबल टैप करेंगे स्क्रीन आपकी ऑन हो जाएगी। तो इस तरह से आप ऑन कर सकते हैं। इसी तरीके से स्क्रीन को आप ऑफ भी कर सकते हैं, मतलब डबल टैप टू ऑफ। आप इसको ऑन करने के लिए इस फीचर को ऑन कीजिए। आप डबल टैप करके स्क्रीन को आप कुछ इस तरह से लॉक कर सकेंगे और डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन कर सक-, कर सकेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको ये फीचर मिल जाते हैं। एक और फीचर रहेगा आपका यहीं पर जो कि रहेगा keep screen on wing viewing, इसको आप ऑन कर लीजिए। इसको ऑन करेंगे तो आप जैसे कि किसी टाइम आप वीडियो के लिए व्यू कर रहे हैं, अब व्यू करते करते जैसे आप निगाह अपनी हटाएंगे उस वीडियो से, ऑटोमेटिकली आपकी वो वीडियो पुश हो जाएगी। तो ये काफी एडवांस फीचर इस फोन का हो जाता है अगर आप इस फीचर का यूज करते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको ये फीचर इस फोन में मिल जाएंगे। नीचे की ओर कुछ और भी फीचर हैं, चलिए उनके बारे में आपको और समझाते हैं। नीचे की ओर आपको मिलेगा alter when phone in pickup, इस फीचर को ऑन रखेंगे तो आपके फोन पर जैसे कि आपकी कॉल कनेक्ट होगी वैसे आपका फोन वाइब्रेट हो जाएगा। इसी तरीके से नीचे की ओर एक और ऑप्शन है turn on over on mute, इस फीचर को ऑन करेंगे तो आपके फोन पर कोई भी कॉल्स वगैरह आ रही है और आप अपने फोन को आप जैसे भी पिकअप करेंगे वो कॉल म्यूट हो जाएगी। अगर चाहते तो इस फीचर को ऑन कर सकते हैं, नहीं तो डिसेबल भी रख सकते हैं। यहाँ नीचे की साइड देखने को मिलेगा आपको पिकअप फोन को कॉल का एक ऑप्शन, इसको ऑन रखेंगे तो आपके फोन पर जैसे कि किसी से बात हुई है, आप उसकी कॉल को रीडायल करना चाहते हैं तो डिटेल्स आप उसको निकाल लीजिए कॉल की, और कॉल की डिटेल्स निकाल के डायरेक्टली फोन कान की ओर ले जाइए, ऑटोमेटिकली कॉल वो रीडायल आपकी हो जाएगी।
फिंगर सेंसर जेस्चर का एक ऑप्शन मिलेगा, आप जब इस पर क्लिक करते हैं तो फिंगरप्रिंट की मदद से आप अपने कंट्रोल पैनल को कुछ इस तरह से ओपन करा पाएंगे, जैसे कि इस समय ओपन हुआ। तो इसको पहले आप यहाँ से ऑन कीजिए, अब फिंगरप्रिंट टच करा के कुछ इस तरह से अपने कंट्रोल पैनल को आप ओपन कर सकते हैं। तो इस तरह से आप कंट्रोल पैनल को यहाँ से अपने फिंगरप्रिंट की मदद से बहुत आसानी से एक्सेस कर पाएंगे। तो इस फीचर को जरूर से यूज कीजिए। आपको अभी तक कौन सा फीचर इस फोन का अच्छा लगा मुझे कमेंट करके जरूर से बता सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आपको ये भी मुझे कमेंट करके जरूर से बताएं। इस फोन में फ्रेंड्स आपको एड्स पैनल देखने को मिल जाता है, जो कि कुछ इस तरह से आपको निकलने को मिलेगा। यहाँ पे कुछ ऐप्स को आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हो, लगा सकते हो। जैसे कि आपका कोई फेवरेट ऐप्स है, आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। इसके लिए आपको लगाना है तो आपको जाना होगा फोन की setting में। फोन की setting में जाके आप डिस्प्ले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। यहाँ आने के बाद आपको यहाँ से स्क्रॉल करना है, देखने को मिलेगा आपको एड्स पैनल, इसको आप ऑन कीजिए। ऑन करने पे यहाँ पे आपको कुछ आपके फेवरेट ऐप्स देखने को मिल जाएंगे, जिनको आप डेली यूजेस में यूज करते हैं, तो यहाँ पे आपको वो सभी मिल जाते हैं। तो यहाँ पे एडिट भी आप कर सकते हैं। इसके लिए आप पेंसिल आइकन पे पहले क्लिक कीजिए। जो भी ऐप्स आपको यहाँ पे लगाना है तो यहाँ से पहले इसको रिमूव कर सकते हैं, ये भी ऑप्शन है। और लगाना चाहते हो तो इस तरह से क्लिक कीजिए, ये आपका इस तरफ ऐड हो जाएगा। तो ये आपकी फेवरेट लिस्ट बन जाती है यहाँ पे एड्स पैनल के अंदर। इसको आप बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं। तो कहीं भी आप ऐप्स में है, किसी ऐप्स में यूज करें किसी को भी, तो अपने ऐप्स पैनल को निकाल के अपनी फेवरेट ऐप्स को कहीं से भी आप एक्सेस कर सकते हो। इस फोन में स्क्रीनशॉट लेने के आपको तीन तरीके मिलते हैं, जिनका यूज करके तीन अलग-अलग तरीके से स्क्रीनशॉट आप ले पाएंगे। तो पहला ऑप्शन रहेगा फोन का volume down button and power button, एक साथ प्रेस करेंगे स्क्रीनशॉट आपको मिल जाएगा। इसके अलावा अब अगर आप चाहते हो इस फोन में लॉन्ग स्क्रीनशॉट को लेना तो वो भी आप बना सकते हो। उसके लिए आपको जाना होगा लॉन्ग स्क्रीनशॉट एरिया में। तो हम चलते हैं setting में। setting में लॉन्ग स्क्रीनशॉट बहुत आसानी से बन जाएगा। अब जैसे कि मुझे एक बार में ये पूरा स्क्रीनशॉट चाहिए तो पहले एक नॉर्मल स्क्रीनशॉट हमें क्लिक करना होगा। अब आपको एक आइकन नजर आएगा, इस आइकन पर क्लिक करेंगे तो ये स्क्रॉल हो जाता है। जितना आप स्क्रॉल करना चाहेंगे उतना ये लॉन्ग हो जाएगा। तो यहाँ क्लिक करते जाइए, ये लॉन्ग हो जाएगा, स्क्रॉल होता जाएगा और ये आपका लॉन्ग स्क्रीनशॉट बनता जाता है। तो इस तरह से लॉन्ग स्क्रीनशॉट इस फोन में आप बना सकते हो। इसके अलावा एक और फीचर रहता है स्क्रीनशॉट लेने का, जो कि रहता है आपका क्रॉप स्क्रीनशॉट। तो इसके लिए आपको दोनों फिंगर से इस तरह से आपको अपने बटन प्रेस करने हैं और इस आइकन पर क्लिक करना है। अब जिस एरिया का आपको स्क्रीनशॉट चाहिए आप इस तरह से यहाँ पे आके सेलेक्ट कर सकते हैं, आपका ये क्रॉप स्क्रीनशॉट सेव हो जाएगा। इस आइकन पर क्लिक करके इसको गैलरी में आप सेव कर सकते हैं। इस फोन के पावर बटन को आप प्रेस करा के अपने कैमरे ऐप्स को कुछ इस तरह से ओपन कर सकते हैं। जैसे कि आपने दो बार पावर बटन प्रेस करना है, आपका कैमरा ऐप्स ओपन हो जाएगा। तो दो बार प्रेस करने पे आप कैमरा ऐप्स को ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हो यहाँ पे कोई अपना फेवरेट ऐप्स को सेट करना तो वो भी सेट कर सकते हैं। जिसके लिए आपको क्या करना है, पहले फोन की setting में चले जाना है। यहाँ जाने पर आपको स्क्रॉल डाउन करना होगा। स्क्रॉल डाउन करने पे आपको एडवांस फीचर नजर आएगा, आएगा यहाँ क्लिक कीजिए, साइड क्लिक पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको सेलेक्टेड मिलेगा क्योंकि लॉन्च कैमरा। तो यहाँ आपको ओपन ऐप्स पर सेलेक्ट करना है। अब अपने फेवरेट ऐप्स को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैंने कैलकुलेटर को सेलेक्ट किया। अब आपको दोबारा पावर बटन प्रेस करना है तो आपका कैलकुलेटर डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से अपने ऐप्स को, जो भी आपका फेवरेट ऐप्स रहता हो, ज्यादा फास्ट उसको ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ आके उसको आप चेंज कर सकते हैं, लगा सकते हैं। तो ये काफी यूनिक फीचर हो जाता है। इस फोन में फ्रेंड्स आपको वन हैंड मोड का भी यूज मिल जाता है देखने को, इसका भी आप यूज कर सकते हैं। मतलब इस फोन को एक हाथ से बहुत आसानी से आप यूज कर सकते हैं। इस फीचर को ऑन करने के लिए फोन की setting में जाइए, स्क्रॉल डाउन कीजिए। स्क्रॉल डाउन करने में फिर से आपको एडवांस फीचर में जाना होगा। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हो आपको मिल जाता है वन हैंडेड मोड, तो इसको आप यहाँ के ऑन कर लीजिए।
अगर इस फोन में आप बटन का यूज कर रहे हैं तो आपको यहाँ क्लिक करना है और यहाँ बटन के लिए सेलेक्ट करना होगा। अब बटन पर सेलेक्ट करेंगे तो दो बार आपको इस तरह से प्रेस करना है, आपका फोन वन हैंडेड मोड पे आ जाएगा। जितनी भी स्क्रीन आपकी इस एरिया में दिखेगी, अब इसको एक हाथ से बहुत आसानी से आप यूज कर सकते हैं। अगर चाहें तो इसको लेफ्ट हैंड से भी यूज कर सकते हैं, इसलिए आप इस आइकन पर क्लिक कर लीजिए, आपका लेफ्ट हैंड साइड ये चला जाएगा। फुल स्क्रीन करना चाहते हैं तो ब्लैंक एरिया में क्लिक कीजिए, ये फुल स्क्रीन हो जाता है। अगर जेस्चर का यूज कर रहे हैं, मतलब हाइड है आपके बटन, जेस्चर का यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको जेस्चर सेलेक्ट करने होंगे और आपको इस तरह से डाउन करना होगा, तो आपका ये फोन वन हैंडेड मोड पे आ जाएगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको एक ऐसा फीचर मिल जाता है जैसे कि आपके फोन पे कोई भी नोटिफिकेशन आएगी, आपको एक इफेक्ट्स नजर आएगा आपकी स्क्रीन पर। उस इफेक्ट्स को कैसे ऑन करते हैं चलिए इस वीडियो में जानते हैं। उसको ऑन करने के लिए आपको जाना होगा फोन की setting में। फोन की setting में जाके आपको स्क्रॉल करके देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन, इस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे नोटिफिकेशन पॉपअप स्टाइल, इस पर क्लिक करना है। एज स्टाइल के लिए आप यहाँ क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको बहुत सारे अलग-अलग तरीके के स्टाइल मिल जाते हैं। यहाँ क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हो क्या स्टाइल आपको यहाँ पे अच्छा लगता है। अगर आपको कोई भी स्टाइल अच्छा लग रहा है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ तक कि आप इसका कलर भी बदल सकते हैं। कलर्स को बदलने के लिए आप कलर पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर कलर के लिए सेलेक्ट कीजिए किस ऐप्स में आप अपनी नोटिफिकेशन जो स्टाइल आपको देखने को मिल रही है उसका कलर देखना चाहते हैं वो यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। इसके बाद आप डन कीजिए। आपकी जब भी नोटिफिकेशन आएगी आपको ये इफेक्ट्स यहाँ पे दिखाई देगा जो कि अभी आपने यहाँ पे सेट किया था। तो इस तरह से नोटिफिकेशन में आप कोई भी इफेक्ट्स को ऐड कर सकते हो। इस फोन की लॉक स्क्रीन जो आपकी स्क्रीन होती है उसको बहुत अच्छे से आप कस्टमाइज कर सकते हैं। जो कि आपकी क्लॉक्स रहेगी उसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, कलर उसमें लगा सकते हैं, यहाँ तक कि लॉक स्क्रीन में कोई मैसेज वगैरह चाहे तो उसको भी शो करा सकते हैं। इसके लिए आपको लॉक करना है स्क्रीन और इस तरह से ऑन करना है। इसके बाद इस पर टैप एंड होल्ड कीजिए, आपको कुछ इस तरह से ऑप्शन खुल जाएगा। अब आपको अगर क्लॉक्स अपनी स्टाइल चेंज वगैरह करना है तो क्लॉक्स पर इस तरह से क्लिक कीजिए, यहाँ क्लॉक स्टाइल आपको नजर आएंगे तो यहाँ से अपनी क्लॉक्स को लगा सकते हो। यहाँ पे फोन क्या रखना है क्लॉक का आप वो सेट कर सकते हैं, इसका रीसाइज इस तरह से क्लिक करके सेट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप कलर जो देखने को मिल रहा है इसका आप कलर चाहें तो इसको भी बदल सकते हैं। तो ये सब ऑप्शन मिल जाएंगे, अपने फेवरेट कलर को भी लगा सकते हैं। इसके लिए इस आइकन पर क्लिक करके अपने फेवरेट ऐप्स को कलर जो भी है उसको सेलेक्ट कीजिए और डन कीजिए। तो इस तरह से आप फेवरेट कलर भी यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा बैक बटन को प्रेस करने पे यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन नजर आएगा, आप इस पर क्लिक करके अपनी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन लगा सकते हैं। कुछ इस तरह से नंबर हो या कुछ भी आप लगा सकते हैं। यहाँ डन करेंगे तो आपको यहाँ पे ये शो हो जाएगा। इसके अलावा दो आइकन आपको देखने को मिलेंगे आपके पैनल में, तो यहाँ पे क्लिक करके आप इसको रिसाइज कर सकते हैं। प्लस के आइकन पर जाके किसी भी ऐप्स को लगा सकते हैं। अब जैसे मैं फ्लैश लाइट को ऑन कर लिया, अब मैं यहाँ पे फ्लैश लाइट को डायरेक्टली क्लिक करके ऑन करा सकता हूँ। यहाँ पे कैमरा ऐप है, यहाँ को हटा, इस, इसको हटाकर मैं यहाँ पे किसी दूसरे ऐप्स को भी ऐड कर सकता हूँ। तो जो भी आपको अच्छा लगता हो फेवरेट ऐप्स या फिर आप ज्यादा यूज करते हो उस ऐप्स को यहाँ बहुत आसानी से ऐड करके सेव कर लीजिए। तो ये लॉक स्क्रीन कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलने वाली है। तो इस तरह से बहुत अच्छे से कस्टमाइज कर पाएंगे इस फोन की स्क्रीन को आप। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप कॉल बैकग्राउंड को बदल सकते हैं। जब आपकी कॉल आती है तो आपको बैकग्राउंड शो होता है, आप चाहे उसको बदल सकते हैं। उसको बदलने के लिए आपको अपना डायलर ओपन करना है। इसके बाद आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करके setting में जाना है। यहाँ कॉल बैकग्राउंड पर क्लिक कीजिए, यहाँ पे आपको बैकग्राउंड नजर आएगा, इस पर क्लिक कीजिए। चार वीडियोस आपको यहाँ नजर आएंगी, इनमें से आप सेट कर सकते हो। कुछ इस तरह से आपका कॉल बैकग्राउंड दिखेगा जब कॉल आता है। अगर चाहे तो गैलरी से आप सेट कर सकते हो, जिसके लिए प्लस के आइकन पर जाके आपको गैलरी सेलेक्ट करनी है और गैलरी में आके अपनी वीडियो या फिर जो भी फोटोज है उसको सेलेक्ट करना है। तो आप इस तरह से कॉल बैकग्राउंड को बदल पाओगे, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। इस फोन में आपको और भी ऐसे एडवांस फीचर मिल जाते हैं जिनका यूज बहुत अच्छे से कर सकते हैं। आप यहाँ पे जो कॉल बैकग्राउंड है उसको एक या दो नंबर के लिए भी केवल लगा सकते हैं। स्पेशली कोई नंबर है आपका उसका भी आप कॉल बैकग्राउंड बदल सकते हैं। तो उसको बदलने के लिए आपको अपने डायलर में जाना है, कॉन्टैक्ट पर क्लिक करके उस नंबर पर क्लिक कीजिए जिसका आप कॉल बैकग्राउंड बदलना चाहते हैं। आई बटन पर क्लिक कीजिए, यहाँ एडिट पर जाइए। एडिट पर जाने पर मोर देखेगा आपको, यहाँ क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करने पे देखने को मिलेगा कॉल बैकग्राउंड, इस पर क्लिक करके परमिशन देनी है, अलाउ करना है और बैकग्राउंड क्लिक क्लिक करना है। आप जो भी वीडियो उस नंबर की आप जो भी नंबर के लिए आप सेलेक्ट करना चाहते हो उसको इस तरह सेलेक्ट करके आपको यहाँ पर क्लिक करना है। आपकी कॉल बैकग्राउंड वो आपकी इस तरह से चेंज हो जाएगी। सेम इसी तरीके से रिंगटोन बदल सकते हैं, उसका पैटर्न का वाइब्रेट भी बदल सकते हैं। ये सारे ऑप्शन बहुत एडवांस हो चुके हैं इस फोन के अंदर। तो अपने हिसाब से जिस जितना हद तक आप कस्टमाइज करना चाहते हैं कॉल बैकग्राउंड के लिए या फिर अपनी कॉल डिटेल्स के लिए या फिर किसी भी कॉन्टैक्ट के लिए, तो वो बहुत आसानी से आप कर सकते हो। इसके अलावा इस फोन के अंदर आप पॉपअप व्यू भी अपने ऐप्स को कर सकते हैं, जिसके लिए आपको रिसेंट बटन फिर से प्रेस करना होगा। इस आइकन पर क्लिक कीजिए, फिर आपको नजर आएगा ओपन इन पॉपअप व्यू। इस पर जब आप क्लिक करेंगे किसी भी ऐप्स को आप पॉपअप में ला सकते हैं। इसको आप इस तरह से यूज कर सकते हैं, यहाँ पे आप साइड कर सकते हैं तो यहाँ आपका पॉपअप में ही चला जाएगा। इसके अलावा आप रिसाइज वगैरह करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं। इस आइकन पर आप क्लिक कीजिए, इसके बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन नजर आएंगे, तो यहाँ से आप रिसाइज कर सकते हैं, फुल स्क्रीन कर सकते हैं, बहुत सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन अवेलेबल रहते हैं। तो इस तरह से किसी भी ऐप्स का पॉपअप में भी यूज कर पाएंगे इस फोन के अंदर। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ एडवांस फीचर इस फोन के जिनके बारे में आज आपको बता चुका हूं। अगर फ्रेंड्स आपको इसी तरीके की और भी वीडियो चाहिए, इस फोन से रिलेटेड और वीडियो चाहिए, इस फोन के अपडेट के बारे में जानकारी चाहिए, तो इस चैनल को आपको जरूर से सब्सक्राइब करना चाहिए, क्योंकि नए नए अपडेट में कौन कौन से फीचर आपको मिलने वाले हैं उनके बारे में, इसके साथ साथ इस फोन में नए अपडेट कौन से मिलेंगे, कब कब अपडेट आने वाले हैं, उन सभी के बारे में इस चैनल पर आपको पता चलेगा। तो जरूर से इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.